बिगोट से पंचाय समीती मांडलगट शेतर के जन प्रतिनीदी प्रधान सतीश कुमार जोशी एवं ब्लाक अलसंक्यप अध्यक्ष कयूम लोहार कस्बे में महात्मा गांधी विध्याले अंग्रेजी माधिम के लिए प्रसावित इस्थान को परिवर्तित करवाने की मांग क को लेकर शिक्षा मंत्री बीडी कल्ला से मिलकर हाथो हाथ निर्धारित इस्तान परिवर्तत करने की शिक्षा मंत्री से अनुसंशा करवाई गई विधित रहे राज के बालिका उच्छ माधिमिक विध्याले को लेकर शिक्षा मंत्री को पत्र सौपा बताया कि राजसरकार की योजना के अनुरू अनसार 5000 अबादी वाली कजबे में महात्मा गांदी अंग्रीजी मीडियम स्कूल की घोशना के तहट कजबे के लिए राजकी माध्मिक महात्मा गांदी अंग्रीजी विध्याले खोलने के प्रस्ता हुए अंगरेजी विध्याले के लिए राच्किय बालिका उच्छ मादे में एक विध्याले परिसर का निर्धारन हुआ ग्रामीनों का कहना है कि यह बालिका विध्याले बन होने से बालिकाओं के बःश्य के साथ खिलवार होगा बताया कि ग्राम बिगोद में 750 बालिकाय अल्ग संक्यक समुदाय की हैं जो बालिका विध्याले में पढ़ती है यह विध्याले परिसर 100-200 फिट का है शेश बालिकाय मर्ज विध्याले परिसर में पढ़ती है जो 40-40-60 फिट का बना हुआ है जो बहुमत छोटा है जो कि स्कूल है विध्याले की पढ़ाईवे परिणासे अ अभी bhaa वक संतुष्ट हैं विध्याले में बदलाव के जाने से अल izarukуч सम्धाय की 350 बालिकाऊं को पढ़ाई का अंधकार में चला जायगा बालिकाऊं बालिकाओं को लड़कों के विध्याले में पढ़ना पड़ेगा दूसरा सरकार एक तरफ से बेटी बचाओ बेटी पड़ाओ के साथ शिक्षा को बढ़ावा दे रही है और दूसरा बालिका विध्याले बंद किया जा रहा है महात्मा गांदी अंग्रेजी विध्याले के लिए अन्यस्थान के सुझाओ दिये हैं राज के चात्रवास जिसमें 15 से अधिक कमरे हैं जो वर्तमान में बंद है पह इसके लिए उप्यूक्त है दूसरा राज के उच्छ प्राथमिक विध्याले बस स्टेंड के पास प्राथ निरस्त कर दिये हैं विगोद में दूसरी जगर महात्मा गांदी अंग्रेजी विध्याले खोला जाएगा प्रधान सतीश कुमार जोशी मांडलगट से जानकारी दी